आप सबको चैमसी की प्रभु का धनिवाद करते हैं इस सुन्दर समय के लिए और आज की इस सुन्दर सुभा के लिए हम परमेश्व का धनिवाद करते हैं कि परमेश्व ने हमें बीते सेप्टेंबर महीने में पूरा संभाल कर रखा हमारे बिगड़े विकामों को बनाया परमेश्व ने हमारे प्राणों को हिफाज़त से रखा और बहुत सारी बातों को हमारे जीवन ने बड़े बड़े अश्चरे कर्मों को प्रभु ने हमारे जीवनों में किया और बहुत से भाई बहनों के जीवन में बहुत सारी गवाईयों को परमेश्वन ने दिया इस बात के लिए हम प्रभू का धनिवाद करते हैं और आज के दिन हमारे लिए खास है क्योंकि प्रभू ने एक नया महीना अक्टूबर मन्त हमारे जीवन में भजन सहीता 115.9.13 में परमेश्र कवचन कुछ इस प्रकार से कहता है थे इसराईल यहुआ पर भरोसा रखो तुम्हारा सायक और धाल वही है यहुआ ने हम को स्मरंड किया वे हमें आशीश देगा वे इस्राइल के घराने को आशीश देगा वे हारूम के घराने को आशीश देगा क्या छोटे क्या बड़े जितने यहुआ के डरवईये हैं वे उन्हें आशीश देगा अमेन, प्रवु का धन्यवात करते हैं कि सच में परमेश्वर हमें अपने वचन के अनुसार कह रहा है कि वो हमारे सायक और हमारी धाल है और वो हमें आशीश देगा, वो हमें समरण करकर आशीश देगा, सच में हमारा परमेशवर आशीशों को देना वाला परमेशवर है, आईए हम सब मिलकर प्रातना करें, जो लोग हमें मैसेज़िस करते हैं, और जितने भी लोग हमें फोन कॉल्स करते हैं, यूटूब में मैस अपस्तिती में जाएं धन्यवाद करते हैं परमेश्वर की जितने भी लोग इस प्रात्ना को सुन रहे हैं परमेश्वर उन सब के लिए तुछ से प्रात्ना करते हैं परमेश्वर आप सब की सुधी लीजे परमेश्वर पिता प्यारे खुदावन हम आपसे दुआ करते हैं कि सुभा में परमेश्वर पिता हरेक के परिवार के लिए प्रबू हम आप से दुआ करते हैं प्रबू हरेक को पिता तेरी उपस्तिती में रखते हैं परमेश्वर धनिवादी हैं परमेश्वर की हरेक के परिवार को आपने एक नया महीना दिखाया परमेश्वर पिता इस ब परिवार की हर एक मुश्किलों को आप दूर करें परमेश्वर, बीते महीने जो काम उनके लिए नहीं बन पाए हैं प्रभू, येश्वमसी इस महीने परमेश्वर, आप उन्हें आशीज दें परमेश्वर, उनके कारोबार पर आशीज दें, उनके परिवार पर आशीज दे आप हर एक के परिवार को बचाएं परमेश्य पिता, पिता परमेश्य प्रभू जिन औरोतों को प्रभू जी गर्ब की आशिशे चाहिए प्रभू, इस मंत में प्रभू जी आप उने गर्ब की आशिशों को दे प्रभू, पिता परमेश्य जो अपने लिए नई जॉब को च चाहते हैं अच्छी जॉब को चाहते हैं प्रभू कुछ लोग गवर्मेंट सर्विस चाहते हैं येश्चु मसी आप उनके जीवनों में प्रभू प्रभू उन अच्छी ब्रेक्स को खोल दीजे परमेश्व पिता प्यारे खुदावन उनके लिए अच्छे एपॉर्चुनि प्रभू इस महीने में प्रभू हम उने आशीश देते हैं प्रभू कि आप उनकी गड़बडियों को आप उनके जीवन की परिस्तियों को प्रभू येश्चु बदल दीजे आप उने आशीश दे प्रभू उनके गड़बडियों को और पिता उनके रिलेशन्शिप को और और उनके जितनी भी tensions प्रभू इन मीते महीने में रही प्रभू ये शमसी इस समय प्रभू आप उन्हें आशीश दे, ना वो ना माशीश दे प्रभू जी, धन्यवाद करते हैं प्रभू, जिनके जीवने बहुत जारी मुश्किले है प्रबू आप उनके सायक और ढाल बने परमेश्वर उन परिस्तितियों से निकाले परमेश्वर प्रबू जी हम उन औरतों के लिए भी दुआ करते हैं प्रबू जो अपने बच्चों को अकेले पालते हैं परमेश्वर आप उने पिता आप उनके सायक बन जाए उनकी मदद सायता करे परमेश्वर ताकि वो अपने बच्चों की परवरिश उत्तमरीथी से कर सके प्रभू, हम उनके फ्यूचर को भी तेरे हातों में सौपते हैं प्रभू, पिता जिनके उपर करजे हैं यह शुनास्ति के नाम से वो करजे दूर हो जाएं, हम प्रभू जी उनकर्जों से फ्री होने की आशिशों को उने देते हैं प्रभू जी, धनेवाजों अपने रूम रेंट नहीं दे सकते प्रभू, उनके रूम रेंट को आप उनके लिए चुकाएं परमेश्वर पिता, क्योंकि आप यह हुआ ही रहे हैं, वो किसी भी प्रकार की बिमारी है, और किसी भी प्रकार का दर्ध है, यह शुके नाम से प्रभू जी वो दर्ध, वो बिमारी उनके शरीर को छोड़ कर चली जाएं, प्रभू हम उने गुड हेल्थ की आशिश देते हैं, प्रभू जी, हम सब को आपके हाथों में देते हैं हर एक जन को प्रभू जो आप से प्रातना कर रहा है जो आप से अपने लिए प्रातना में भरोसा करता है प्रमेश्वर प्रभू आप हरे की जीवन में अध्भुत कारे को करें प्रभू यदी कोई अपनी शादी के लिए चिंतित है येश्व मसी इस महीने में प्रमेश्वर प्रभू उन्हें बढ़ाएं प्रभू जी प्रभू हर एक के परिवार पर आपका आशीश हो ये शुमसी सब कुछ आपके हातों में सौपते हैं पूरे इस महीने को तेरे हातों में सौपते हैं हर एक जन को तेरे उपस्तिती में रखते हैं प्रभू हर एक को आपके प्रात्नों को सुना उसका उत्तरहा और आमीन में दिया धनिवात के साथ प्रात्ना ये शुमसी के नाम से मांगते हैं आमीन आमीन और आमीन